असलावलेकुम फ्रेंड्स और कैसे आप सब लोग उमीद करते हैं आप लोगों के लिए फ्रूट कस्टर तो देखिए हमने यहाँ पर दूद उबालने के लिए रख दिया है अब हमने यह कस्टर पॉडर दूद में थोड़ा सा नॉर्मल दूद है यह हमने कटोरी में लिया दूद पर दूद गरम नहीं होना चाहिए रूम टेंपरेशर पर होना चाहिए तो यह दूद में बजल पकते वे आठ से 10 तो इसमें हमने चाहे कस्टर पाउडर के ऐसे या हमें आते हैं मैंने बटर रहार दीआ हैं मुझे यही पसंद है बच्छों को भी पसंद आता है त कि फोच चुका वीडियो तो आप जो है चीनी पहले डालें आदा कप मैंने चीनी इसमें शामिल किया मुझे ज्यादा मीठा पसंद नहीं है तो आदा कप मैंने लिया है तो यहां पर देखिए हमने कुछ फुरूट्स कट करके रखे हुए हैं पॉम ग्रीनेट है पपाया है बनाना है ग्रेप्स है तो यह टाइप फुरूट्स यह रखे हुए थे इसे मैंने एट कर दिया तो देखिए फुरूट्स जब मैंने एट किया था तो चूला मैंने बन कर दिया है और थोड़ा सा ठंडा हो गया था यह तब फुरूट्स एट किया अब इसे फ्रीज में आ पग दें और जब यह खुब ठंडा हो जाए तब आप सर्फ करें अगर मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो लाइक किजिए चलती हैं चब बहुत वरी दुआं को साथ अल्लाह फीज